क्या आपने सुना कि हमें MULTIPLE MOVIES देखने को मिलने वाला है, वो भी one of the best arc और लॉन्गेस्ट आर्क में से एक। क्या आपने ये भी सुना कि डेमन स्लेयर का अपकमिंग सीजन सीजन 4 12 एपिसोड्स का होने वाला है, जो कि लॉजिकली इम्पॉसिबल है। इसका मतलब ये है कि अब शायद ही हमें सीजन 4 के बाद और कोई सीजन देखने को मिलेगा। तो यार ये सब क्या हो रहा है और क्यों इस तरीके के रूमर्स हमें सुनने को मिल रहे हैं, आइए जानते हैं इस वीडियो में। तो उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि ऐसा ही इंटरेस्टिंग और एक्साइटिंग वीडियोस आपको मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखो यार इस चीज की शुरुआत होती है एक ट्वीट से, जहां पे एक ट्विटर ये ट्वीट करता है कि जो डेमन स्लेयर का लॉन्गेस्ट आर्क है वो MULTIPLE MOVIES में होने वाला है, जिसको लेकर जल्दी अनाउंसमेंट किया जाएगा। और इस ट्वीट को आप स्क्रीन पर भी देख सकते हो। लेकिन काफी लोग ये भी कह रहे हैं कि ये जो ट्विटर अकाउंट है ये काफी ज्यादा रिलायबल अकाउंट है, तो हम इस पर ट्रस्ट कर सकते हैं। लेकिन फिर भी जब भी कोई लीक न्यूज हमें देखने को मिलता है तो उसका सही होने के 50-50 चांसेस होते हैं, तो हम ये नहीं कह सकते कि ये होने वाला है या फिर यही होगा। लेकिन अगर हम पॉसिबिलिटीज की बातें करें तो ये काफी हद तक हो भी सकता है, क्योंकि इसमें यूफोटेबल स्टूडियो का काफी बड़ा फायदा है। मतलब ये कि अगर यूफोटेबल स्टूडियो MULTIPLE MOVIES बनाता है आने वाले अपकमिंग आर्क को लेकर, तो डेमन स्लेयर फ्रेंचाइजी को ज्यादा अर्निंग्स होगी एज कंपेयर टू सीरीज बनाने के। ऐसा इसलिए क्योंकि ऑलरेडी आप इसका रिजल्ट देख चुके हो इन्फिनिटी ट्रेन मूवी से। तो यार अगर एग्जैक्टली ऐसा ही होता है तो infinity castle arc को, जो कि डेमन स्लेयर का लॉन्गेस्ट आर्क है, उसे खत्म होने में और 3 से 4 साल लग जाएंगे, जो कि एक फैंस के लिए डिसअपॉइंटमेंट होगा रेदर देन कि ये आर्क एक सीजन में कमबैक करे। क्योंकि जो एक सीरीज होता है वो हमें डिस्क्राइब करता है उस स्टोरी के एक्चुअल इंडिविजुअलिटी को, जिसे मूवी में पूरी तरीके से दिखाना इम्पॉसिबल है। इवन अगर उसके मल्टीपल पार्ट्स भी हमें देखने को मिलते हैं एज अ मूवी, तो कहीं ना कहीं उसके ड्रॉबैक्स हमें जरूर देखने को मिलेंगे, जो एक फ्रेंचाइजी पर एक सवाल जरूर खड़े करेगा। और जो हमने अभी तक देखा है डेमन स्लेयर के प्रोज एंड कॉन्स, वो कहीं ना कहीं ज्यादा बेटर है जो आने वाला स्टोरी हमें दिखाने वाला है। तो इसीलिए ये देखना काफी इंटरेस्टिंग होगा कि यूफोटेबल स्टूडियो क्या अनाउंसमेंट करता है। और मानो या ना मानो ये एक लीक न्यूज़ है, तो शायद एनिमे कम्युनिटी में इन चीज़ों पर हाइप तो बना सकता है, लेकिन इन पर बिलीव नहीं कर सकता। तो इसलिए you have to wait until the official announcement. तो यार ये तो बात हो गई डेमन स्लेयर के MULTIPLE MOVIES को लेकर। अब चलता है demon slayer season 4 के ऊपर, जहाँ पे बताया जा रहा है कि सीजन 4 के 12 एपिसोड हो सकते हैं। तो देखो यार ऑलरेडी हमें ये तो अनाउंसमेंट मिल चुका है कि hashira training arc getting a TV anime, लेकिन काफी लोगों के दिमाग में एक सवाल है कि हाशिरा ट्रेनिंग इतना छोटा है कि शायद 5 से 6 एपिसोड भी मुश्किल से देखने को मिल जाए, तो how can this possible कि हमें 12 एपिसोड देखने को मिलेंगे। तो देखो यार ये तो बात सही है कि hashira training arc बहुत छोटा है जिसमें सिर्फ 9 ही चैप्टर है, लेकिन फिर भी ऐसा हो सकता है कि जो हमें मांगा में देखने को नहीं मिला वो एनिमे में देखने को मिल जाए। मे बी वो किसी की बैक स्टोरी दिखा सकते हैं या फिर हाशिरा के कुछ सीक्रेट जो हमें नहीं पता है पूरे एंटायर सीरीज में।
लेकिन हाँ, अगर सीजन 4 में सिर्फ hashira training arc देखने को मिलता है तो ये पॉसिबल हो सकता है कुछ अनरिवील्ड फैक्ट के साथ। तो गाइस आपको क्या लगता है इन MULTIPLE MOVIES और सीजन 4 के एपिसोड्स को लेकर कमेंट सेक्शन पर जरूर बताना। तो यार बस आज के लिए इतना है। इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरीज हो या फिर मुझसे कोई डिटेल मिस हो गया हो तो यार मुझे कमेंट सेक्शन पर जरूर बताना। उम्मीद है दोस्तों आज के वीडियो आपको जरूर पसंद आ गई। अगर पसंद आई तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलना। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तो तब तक के लिए गुड बाय।